हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया की देसी एसयूवी महिंद्रा बोलेरो के बारे में। तो इंडिया के इंडियन कार मार्केट के अंदर भाई कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि सभी जो कंपनीज वो अपने मॉड सभी मॉडल्स के अंदर भाई एक से बढ़कर एक फीचर्स प्रोवाइड करा रही है। लेकिन महिंद्रा की जो बोलेरो है भाई उसके अंदर कोई भी खास फीचर नहीं मिलता है। तो फाइनली महिंद्रा को भी जो है अपनी इस बोलेरो का या तो न्यू जनरेशन या फिर मिनिमम से मिनिमम भाई एक बड़ा फेसलिफ्ट अपडेट देना चाहिए। तो आप लोग बोलेंगे भाई अभी हाल ही में तो फेसलिफ्ट आया था 2020 के अंदर, फिर 2021 में इसकी न्यू जनरेशन आई थी। उन सबको हटा दे भाई तो इसके कुछ फेसलिफ्ट हमने आपको साथ शेयर करने वाले इसके रेंडर डिजाइन, जिसके अंदर आपको महिंद्रा की नई डिजाइन की signature front grille, LED DRL, LED projector headlamp और एसयूवी स्टाइल की स्किल प्लेट इस गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि भाई रियल लाइफ बोलेरो के अंदर आपको नहीं देखने को मिलती है। भाई आज के टाइम के हिसाब से भाई महिंद्रा के टॉप मॉडल के अंदर भी अलॉय व्हील्स देखने को नहीं मिलते हैं। मतलब ना तो इसके अंदर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं, ना ही एलईडी डीआरएल मिलती है, ना इसके अंदर आपको अलॉय व्हील्स मिलते हैं, ना एसयूवी स्टाइल की स्किल प्लेट्स वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है। ओवरऑल देखा जाए तो भाई एक्सटीरियर डिजाइन तो भाई काफ़ी अच्छा है, लेकिन आज के हिसाब से भाई इसके अंदर आपको नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिलते हैं, नॉर्मल स्टील रिम मिलते हैं भाई। और भाई इस सेगमेंट के अंदर एक सेवन सीटर एसयूवी और इसके अंदर आपको फिफ्टीन इंच यानी कि पंद्रह इंच के टायर्स मिलते हैं भाई, जो कि भाई सब कॉम्पैक्ट एसयूवी जो कि ब्रेजा आती है फाइव सीटर एसयूवी, उनके अंदर भी भाई इससे टॉप मॉडल के अंदर इससे ज़्यादा बड़े या फिर जो क्रेटा आती है हुंडई किया सेल्टोस, उनके अंदर भी अब कंपनी जो है अठारह इंच के अलॉयज ऑफर कर रही है। लेकिन बोलेरो जो कि भाई उससे ज़्यादा बड़ी देखने को लगती है, उसके अंदर भी आपको पंद्रह इंच के अलॉयज ही मिलते हैं। तो इसके रेंडर डिज़ाइन आपने देखे ही होंगे, कुछ इस प्रकार का भाई कॉस्मेटिक चेंज करे तो कुछ लोग भाई इसे इंडिया की देसी जी वैगन भी बोलते हैं, लेकिन फीचर्स के मामले में भाई ये काफ़ी ज़्यादा पीछे है इंडिया के अंदर, या फिर अपने सेगमेंट के अंदर, या फिर ओवरऑल जितनी भी भाई कार है जो ऑल्टो का जो सेगमेंट है इंडिया के अंदर बोल सकते हैं, जो एंट्री लेवल सेगमेंट, उस गाड़ी की जो हैचबैक है उसके अंदर भी भाई इससे ज़्यादा फीचर मिल जाते हैं उससे आधी प्राइस के अंदर महिंद्रा बोलेरो से। तो भाई महिंद्रा को भी इस बारे में सोचना चाहिए। अब कमी की बात करें तो भाई इसके अंदर एक्सटीरियर के अंदर कोई खास कुछ फीचर नहीं आते हैं, इंटीरियर के अंदर भी कोई खास फीचर नहीं आता भाई। ना तो अच्छा म्यूजिक सिस्टम आता है, ना इसके अंदर आपको टच स्क्रीन मिलती है, ना अच्छा सस्पेंशन मिलता है, ना अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। और तो और भाई इसके जो डोर पैनल्स है वो भी भाई बहुत बेकार क्वालिटी के आते हैं, पूरी तरह से कवर नहीं होता है अंदर से भी। इसका इंटीरियर की जो थीम है वो भी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है।